दोस्तों कई बार जो चीजे बस कलपनाओं में मौजूद होती हैं, उनकी कलपना करने के बाद बस यही लगता है कि इनका सचाई से कोई वास्ता नहीं, पर हम यह भूल जाते हैं कि कलपना की शुरुआत वास्त्विक्ता से ही होती है कई बार कालपनिक दुनिया पे आधारित बनी फिल्मों में दिखाई गई जगें असलियत में मौजूद होती हैं बस हम इन जगहों को देखने से पहले इन पर विश्वास नहीं कर पाते तो चली दोस्तों आज हम जान लेते हैं कुछ ऐसी जगहों के बारे में जो लगती है नकली पर है बिल्कुल असलि शुरुआत करते हैं नमबर पांच से पांचे नमबर पर है वाइकल लेक साइबेरिया में सिद बाइकल तलाब को कुदरत के द्वारा बनाया गया सबसे जादूई तलाब कहा जाये तो शायद गलत नहीं होगा हर सीजन में इसका रंग रूप बदल जाता है इस तलाब का पानी इतना साफ है कि 130 फीट नीचे पानी में मौजूद पत्थरों का अपनी खुली आँखों से देख सकते हो इस जगह का असली खेल शुरू होता है ठंडी के मौसम में ठंड में ये तलाब पूरी तरह से बर्फ में बदल जाता है बर्फ की ये परत होती है करीब 2 मीटर इतनी चौड़ी अगर आप सोचती हो कि इतनी सी बर्फ के परत में कई गाड़ियां धस्ती होगी और बर्फ के नीचे पानी में डूप के कई लोगों की जान जाती होगी पर आपको जानकर हैरानी होगी कि 2 मीटर ये चौड़ाई किसी भी ट्रेन को उपर से गुजरने के लिए काफी होती है यहां की बर्फ किसी हीरे जैसी साफ और अलग-अलग आकारों में मौजूद होती है इनहीं आकारों की वज़े से इन बर्फ से सूर पैदा किये जा सकते हैं और इन्हें बजाय भी जा सकता है इस पॉटेट लेग किसी भी फैंटेसी फिल्म राइटर की कलपना नहीं है मेरे दोस्त ये वो सच्चाई है जिसपे विश्वास करना साइध ही आपके लिए आसान होगा ब्रिटिश कोलंबिया में इस्तित इस जगह पे जाने पे आपको ये तलाब देखने को मिल जाएगा इसके सबसे बेहद अलग रूप जैसे की पानी के सता पे अलग-अलग स्पोर्ट तयार हो जाना इसे विचितर बना देता है ये तलाब कई खनिश पदार्थों के मामले में अमीर है इस खनिश पदार्थों की वज़े से इस पानी को पिया नहीं जा सकता मचलिया भी इस पानी में तैरने की बारे में नहीं सोचती ठंडी और वसंत रीत में ये तलाब फलफूल जाता है पर गर्मियों में यहां का अधिकतम पानी भाब बनकर उड़ जाता है और तैयार हो जाते हैं ये स्पोर्ट्स इसे आप देख सकते हो लेकिन इस पानी को छोने का जोखी मत उठाना वरना आपको कई शारेरिक परिसानियों का सामना करना पड़ सकता है इस सबसे लाजवाब रोट को देख आपको लग रहा होगा कि आपने इसे कही ना कहीं देखा है इस रोट को शामिल किया जाता है दुनिया के सबसे खूफसूरत जगहों में इस रास्ते के दोनों और लगे पेड लाजवाब भी लगते हैं और डरावने भी दिन में सफर का सोहाना बनाने वाले पेडों से भरे इस रास्ते को जब आप रात में देखोगे तो इसकी विरानियों को देख आपका पल भर भी यहां रुकने का मन नहीं करेगा ऐसा लगता है कि जैसे यह पेड जिन्दा हो चुके हैं और यह आप पर कभी भी हमला कर सकते हैं अगर यहां जाना है तो इस बात का जरूर ख्याल रखना कि आप दिन में ही यहां पहुँचो चे लाग साल पहले बनी पत्थरों की यह सनचना 1200 सालों से लोगों के लिए आकर्षण का केंद्र बनी हुई है चीन में इस सिति सम्मोहित करने वाली गुफाओं में आप अपने जीवन साथी के साथ ही चलना पसंद करोगे गुफा के अंदर 787 फिट लंबी दूरी के बने इस चलने लायक रास्ते से हम देखते हैं कि किस तरह से सैकडो तरह की कृतिम खूफसूरत रोशनिया इस गुफा को स्वर्ग बना देती है यहां भेट देने वाले सैलानियों का कहना है कि शायद भगवान भी ऐसे ही किसी जगह पर रहते होंगे चूना पत्थर से बनी इस जगह को बनाने के लिए शायद कुदरत ने काफी समय लिया होगा तभी तो आँखों से दिखाई देने वाले ये अविश्वोशन ये नजारे और आपके दिमाग में मौझूद कलपनाओं का ताल मिल बिठाना थोड़ा मुश्किली हो जाता है इसके नाम से ही आपको इसके खुपसूरती के बारे में अंदाजा हो गया होगा युक्रेन के क्लेवन में इस्थित ये जगा कुदरत के द्वारा बनाये गया एक ऐसा कमाल है जिसे कोई भी देखने से खुद को रोक नहीं पाएगा इस ट्रेन के 3-5 किलोमेटर दूरी तक पूरी तरह से हरियाली ही हरियाली है यहां से गुजरते लोगों को इतनी खुशी होती है कि ये खुशियां समेटने के लिए उनका दामन भी कम पड़ जाता है इस खूफ सुरट टेनल में आप अपने साती का हाथ अपने हाथ में लेकर जरूर चलना चाहोगे और यही कारण है जो इस टेनल को टेनल आफ लब भी कहा जाता है आज के लिए दोस्तों बस इतना ही आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करना न भूले और आप इस वीडियो के बारे में क्या सोचते हैं वो मुझे कमेंट में जरूर बताएं फिर मिलूँगा दोस्तों एक नए वीडियो के साथ में तब तक के लिए नमस्कार